तो स्वागत भाई आप सब भी लोगों का एक बर फिर से आपके अपने चैनल केपीम फेंटेसी एक्सपर्ट पर और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूँ जो केन्य कबड़ी लीग है इसका भाई जो आज के दिन का पांच वा मैच और टुरुनामे देख लीजिएगा यहाँ पर भाई आपके लिए 20 लाक रुपे की जील भी लगी हुई है साथ ही साथ स्मोल लीग में भी आप यहाँ पर काफी अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो अगर आप वीडियो को देख कर मतलब कम्पलीट देखकर इन्वेस्ट करते हो तो कोशिश करेंगे मतलब जिस लेवल पर फिक्सिंग कर रहे है उस हिसाब से टीम मनाने कोशिश करेंगे बाकि हो सकता है ना भी बन पाए पर मैं अपना बैस्ट देने की ट्राई करूंगा और यहाँ पर देखें यह चीज़ हो रहे कि आपर फिक्सिंग चल रही है तो में थोड़ी से रजल्ट हमारे एवरेज हो है और स्पेशली स्मॉल लीक में अभी तक ज्यादा कुछ बड़ा आसिल नहीं किया और सबसे इंपोर्टन चीज यहाँ पर जो यह मैच है ना मैच में हमें फोकस करना है जील के उपर अब देखें इस जील के उपर कैसे फोकस क देखने तक इंपोर्टन चैनल भी जोइन करने है dor不到 इस जील की टीइम्स में प्रवाइड करवा हूँए तो अगर आपको six grand league की टीम्स चाहिए 달 आपको टेलिग्राम चैनल जारूर बीजो इन कहने हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक वीडियो के फर्स्ट कमेंट में लिंक है, दोनो जगह आपको लिंक मिल जाएगा, तो अगर अभी तक आपने टेलिग्राम चैनल जोईन नहीं किया है, तो जोईन कर लीजेगा, क्यों कि भाई, फाइनल टीम्स आपको वहीं पर मिलेंगी, ठीक है, अगर मानलो बाई चांस, दोनो लिंक वर्क ना करें, मानलो डिस्क्रिप्शन वाला लिंक भी वर्क ना करें, कोमेंट शेक्शन वाला लिंक भी वर्क ना करें, तो वैसे आप देख सकते हैं, आप छे जील की टीम्स, ठीक है, कोमेंट शेक्शन वाला लिंक भी वर ना करें तो आपको क्या करने है तो वाई simply आपको सर्च वाले आइकन पर क्लिक करने है at the rate kpm simply लिखने है छोटे letters में और फिर team सिर्फ आपको इतना लिखने है at the rate kpm teams आपको जो top पर channel दिख रहे है न यही हमारा एक मातर channel है इसी channel पर आपको आकर join हो जाना है बाकी चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर एक बर points table की तो यहाँ पर अगर आप देखो तो पांचवे नंबर पर जो team है वो आपको दिखेगी कसरानी लोएंस की team ठीक है दूसरी जो important चीज है यहाँ पर कसरानी लोएंस के अलावा जो दूसरी team है N.Y.S.K.C. 15 मैच में से 4 मैच जीते 10 मैच एक मैच टाइम माइनस 58 का score difference है जो की मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा negative में है और यहाँ से 15 मैच खेलने के बाद इनका अगर यह score difference है और इस नंबर पर 9 पोजिशन पर अगर यह बने हुए तो इनकी भी उपर जाने के chances काफी ज़्यादा कम है इन्हें अपने सारे मैच काफी ज़्यादा अच्छे margin से win करने हुए तब जाके इनके chances बन सकते हैं अब यहाँ पर जो important चीज़ है वो भी आपको बताता हूँ दोनों teams में से favor किसको करेंगे तो कसरानी लोयन्स को यह पर favor करेंगे और कौन से player important रहेंगे कौन सी क्या चीज़ है आपके लिए जादे important रहेंगे चलिए अब direct उनके बारे में बातचीत कर लेते हैं यहाँ पर अगर बात करें तो दिखिए starting seven से start करेंगे और small league की आपर आपको team भी बना के दिखाएंगे यहाँ पर अगर बात करें कासरानी लोयन्स की तो आपके लिए एक important fix यहाँ तो हो सकते है even grand league में तो आप इन्हें captaincy भी दे सकते हो एमो मुलों की बात करेंगे यह आपको लगातार खेलते दिखेंगे और बहुत ही शांदार प्लेयर है अलांग की consistency थोड़ी सी कम नजर आती है बट फिर भी आपके लिए एक important pick सा भी तो हो सकते है वहीं अगर भाई यहाँ पर बात करें इनके अलावा तो यहाँ पर भाई डी ओचेंग आपके लिए important रहेंगे वहीं अगर बात करें old rounder section की तो यह पर आर बोनिफेस आपको दिखेंगे जो लगातार performance दे रहें लेकिन बड़े लेवल पर performance नहीं दे पाए मतलब कोई ऐसी match जीता हूँ performance नहीं आई है कि भाई इन्होंने अकेले दंपरी match भी न करवा दिया है डबलू आने होनी की बात करें यह भी आपके लिए जील मिनी जील में important रहेंगे इने भी आप जील मिनी जील में ट्राइ कीजेगा सेम भाई मुचूरी के लिए बोलूँगा बात करेंगा रेडिंग सेक्शन की तो यहां से आपको इनकी तरफ से बैतर इन फोर्म में चल रहें प्लेयर दिखेंगे जो रेडिंग डिपार्टमेंट में आपको जरूर दिखेंगे लेकिन एक all-rounder का काम करते आपको दिखेंगे तो यह आपके लिए बहुत ही important प्लेयर रहेंगे जरूर से आप इन अपनी टीम में try कर सकते हो बात करते हैं भाई सामने वाली टीम की निकी तरफ से आपको क्या दिखेगा इनकी तरफ से दिखेंगे आई मुगांबी जो लगातार average performance देते हैं लेकिन बीच बीच में एक दो मैच खतरनाक performance के भी निकाल देते हैं तो आपके लिए important रहेंगे try आप जरूर से कर सकते हो यहां पर आपको दिखेंगे इनकी तरफ से एक player कोफी जो की भाई लगातार average performance दे रहा है starting में भाई start इन्होंने बहुत अच्छा किया था उसके बाद भाई आपर कुछ खास है नहीं फिर performance फिर फ्लोप फिर फ्लोप और उसके बाद भाई उठे नहीं है भी अब यहां पर अगर बात करें तो इन्हें आप अपनी टीम मे ही तो सकते लेकिन इनके साथ एक दिक्तत है इन्हें एना टीम substitute list में रखती है अगर मालो किसी match में ऐसा हुआ ना कि इनको खेलने ही नहीं उता रहा तो भाई आपकी टीम मतलब बिल्कुली flop हो जाएगी तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है बात करें ए ओगवांग की तो इन्हें भी आप GL Mini GL में ही ट्राई कीजिएगा इस इमुयू की बात करें यह आपके लिए small link में भी important रहेंगे और grand link में भी important रहेंगे अब अगर बात करें टीम की तो चलिए हम आपको टीम बना के दिखाता हूँ अभी के लिए मैं सिमुयू को अपने टीम में रखू ठीक है तो चार तीन का combination मैंने आपर बना लिया team preview आपके सामने है ठीक है अब यहाँ पर जो difference आप create कर सकते हो कैसे कर सकते हो अगर आप रिस्क टेकर हो तो भाई इन्हें substitute list में रखेंगे तो भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हो cvc की बात करेंगे कैटन सी भाई अभी के लिए नो डाउट में जैड ओडी एंबो को देने वाला हूँ वी सी के अगर बात करें तो वी सी भाई यहाँ से में ए ओगवांग को देने वाला हूँ आगर आप चाहो तो आप यहाँ पर ओ कोफी या फिर भाई आर बोनी फेस को दे सकते हो बट अ की टीम मिलेंगी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के फर्स्ट कोमेंट में मिल जाएगा बाकी मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे मैस टाइम पर टेलिग्राम चैनल पर तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम